हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं BA 1st semester की बात करेंगे, जिसका हिस्ट्री का पेपर होगा, इतिहास जिसे कहते हैं। और आपको ये तो पता होगा कि नई शिक्षा नीति के थ्रू हमारा पूरा सिलेबस चेंज हो गया है। पहले ईयर वाइज चलता था, अब हमारा सेमेस्टर वाइज हो गया है। हर छह महीने पर परीक्षा की जाएगी जो आपकी यूनिवर्सिटी लेगी, और हर तीसरे महीने पे कॉलेज लेता है। ठीक है, कोई इशू नहीं, कॉलेज वाली कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन सेमेस्टर वाइज जो है हमारी इंपोर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं, 2022 में आने वाले क्वेश्चन है। आप इस वीडियो को देखने के बाद आप जिंदगी में ये याद रखेंगे कि जो मैंने क्वेश्चन आपको बता रहा हूं ये एग्जाम 2022 में 85% प्लस यहां से देखने को मिलेगा। मतलब कह दूं कि आपका पेपर टोटल इसमें से आएगा, बाकी कुछ भी बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं पढ़ना है। ठीक है, अब जो भी क्वेश्चन हो 20-21 जो भी क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं, इससे बाहर कुछ नहीं पढ़ना है। मैं आपसे वादा करता हूं कि आप लिख के 85% ले लेना मुझसे, लिख के, और आपको फेल नहीं होने दूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए। और एग्जाम से दो दिन पहले मैं आपको केवल वो इंपोर्टेंट दूंगा, केवल 10 से 11 इंपोर्टेंट क्वेश्चन दूंगा, 10 से 11, केवल 10 से 11 ही जो एग्जाम में टोटल आता होगा, वो लॉन्ग और short. तो लॉन्ग और short की ये दोनों में एक साथ वीडियो बना रहा हूं ताकि हिस्ट्री के पूरा पेपर इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। आप Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक और दे रखा है मैंने दूसरे चैनल का, जिसका नाम है BA Paper Hacker. तो BA Paper Hacker को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में वहां पे भी मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कराता हूं, सिर्फ BA की ही मिलती है वहां। तो सभी छात्रों से कहना चाहूंगा, मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा, और जो क्वेश्चन दे रहा हूं इससे बाहर कुछ नहीं पढ़ना है तुम्हें, बस यही देखना है। देखो हिस्ट्री के क्वेश्चन आपके पास बुक, नोट्स, गेस्ट पेपर यदि नहीं है, नोट्स वगैरह नहीं है, तो हमारे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप जाके डाउनलोड कर लीजिए। साथ ही साथ आप ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, हमने नोट्स के ऐप भी बना रखे हैं जो Play Store पर पब्लिश है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वहां लिखा होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स को टच करोगे तो वहां लिखा all notes PDF, PDF download करना चाहते हैं तो पीडीएफ के through, all notes app, app के थ्रू भी आप पढ़ाई कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहां हम बात करेंगे हिस्ट्री के पेपर के बारे में। तो पहला क्वेश्चन पर आप सभी लोग टिक लगाएंगे जो मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। जैसे कि हिस्ट्री जब आती है तो हिस्ट्री का अर्थ क्या होता है, मतलब इतिहास का अर्थ क्या होता है, उसके क्षेत्र के बारे में बताइए, इतिहास का महत्व क्या है, इतिहास के स्रोत क्या है, ये हम एक क्वेश्चन के अंतर्गत पूरा पढ़ते हैं। साथ ही साथ इन सभी क्वेश्चनों की वीडियो भी प्रोवाइड कराऊंगा आपको, आप तक वीडियो भी इसी चैनल पर मिलेगी, आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप हिस्ट्री के अलावा एजुकेशन, हिंदी, इंग्लिश और इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। BA 2022 में आने वाले क्वेश्चन के लिंक है, वहां देख सकते हो। BSc, BCom, MA, MSc, MCom, BEd सबके लिए इंपोर्टेंट क्वेश्चन दे रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लो ज्यादा से ज्यादा। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, प्राचीन भारत में वर्ण व्यवस्था का जो उद्भव है या फिर विकास कैसे हुआ वो आपको बताना है कि प्राचीन भारत में जो वर्ण व्यवस्था का विकास कैसे हुआ है ये आपको बताना है। ये सब कुछ आप क्वेश्चन को बना बना के करके आ जाओगे, कोई इशू नहीं आपको। जब मैं आपको एक बार पढ़ा दूंगा, वीडियो बना दूंगा इसके ऊपर, तो आप बना बना के लिखे आओगे। एक बार सुन लेना, बस ध्यान से वीडियो को देख लेना, सुन लेना और बना बना के पूरा करके आ जाओगे। दूसरे क्वेश्चन पर टिक लगाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पर, या इस वीडियो को डाउनलोड करके रखो और आपके पास नोट्स गैस पेपर है उससे तैयारी करो। और जो हमारे नोट्स डाउनलोड कर लोगे तो आपको कुछ लेने की खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आसानी से आप पढ़ते रहोगे उसी से। प्राचीन काल में देखो, प्राचीन काल में व्यापार के बारे में बताइए, प्राचीन काल में व्यापार कैसा चलता था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सिंधु घाटी की विशेषता क्या है। सिंधु घाटी की विशेषताओं के बारे में देखेंगे, बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। आपका भाई बहन high school inter BA BSc कुछ भी कर रहा है, सबको इंपोर्टेंट क्वेश्चन दे देना, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, मैं आपको लिख के दे सकता हूं। 2019, 2020, 2021 के लगातार जो हमने क्वेश्चन दिए थे वो सारे के सारे रिपीट हुए थे, आपको पता है। यदि नहीं पता है तो अपने सीनियर से पूछ लेना, ठीक है। उसके बाद में है ऋग्वैदिक काल के, सॉरी ऋग्वैदिक काल में जो आर्य थे, आर्यों के सामाजिक और धार्मिक स्थिति के बारे में आपको बताना है। ऋग्वैदिक काल था, उसमें आर्यों के जो सामाजिक और जो धार्मिक स्थिति थी उसमें क्या थी उसके बारे में देखना है। बस एक बार पढ़ोगे, इसको बना बना के लिखना होता है, बाकी कुछ भी नहीं होता। ये सेम टू सेम तो नहीं उतार के आओगे बुक में जो लिखा है, बस बना बना के लिख के आना है आपको, ठीक है। बस एक बार पढ़ लोगे तो आप बना बना के पूरा लिखाओगे। उत्तर वैदिक काल की जो सामाजिक और धार्मिक अवस्थाएं क्या थी, मतलब कि स्थितियां क्या थी, वो बताना है। अब देखिए यहां था ऋग्वैदिक काल, यहां उत्तर वैदिक काल की सामाजिक और धार्मिक स्थितियां क्या थी वो देखेंगे आप, ठीक है। याद रखना ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहां से एक क्वेश्चन बनेगा। आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, चाहे एमजेपी से हो, आगरा यूनिवर्सिटी, मेरठ से, kanpuruniversity, Lucknow university, Bir, Bir Bahadur Purvanchal university, या फिर आप देखो वलिया यूनिवर्सिटी, या कह सकते हैं आप काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी, सबके लिए इंपोर्टेंट क्वेश्चन, आप इनसे बाहर कुछ नहीं आएगा, ठीक है। और साथ ही साथ मैं अलग अलग यूनिवर्सिटी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे दूंगा, कोई इशू नहीं है, लेकिन फिर भी आप इसको टिक कर लो, यहां से बाहर कुछ नहीं आने वाला, किसी भी यूनिवर्सिटी से हो आप, यूपी के या फिर यूके के, कहीं से भी हो, मोस्ट इंपोर्टेंट है, या फिर बिहार से भी हो तो भी। यहाँ क्या बोला गया है मौर्य, आप मौर्य वंश तो जानते हो। अब देखिए मौर्य की उत्पत्ति कैसे हुई थी, मौर्य की उत्पत्ति सम्राट, अब मौर्य सम्राट थे, उनके पतन का कारण क्या था, पतन का मतलब हारने का कारण क्या था वो बताएंगे, प्रशासन के बारे में और उनकी विशेषताएं क्या थी। अब देखिए मौर्य के मतलब चंद्रगुप्त मौर्य की बात की जा रही है, तो चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन के बारे में बता देना है, उन्होंने जीवन कैसे कैसे किया, क्या कार्य करते थे, वो सब कुछ हम एक बार में याद कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, हम आपको पूरा उसका नोट्स भी देंगे ताकि आप अच्छे तरीके से पढ़ सकें।
यहां बोला गया अशोक के जो धम्म थे, अशोक के धम्म पर टिप्पणी मोस्ट इंपोर्टेंट है, अशोक के धम्म पर टिप्पणी, अशोक की सीमाएं क्या थी, और बौद्ध धर्म का प्रचार। देखिए बौद्ध धर्म का प्रचार पर टिक लगाएंगे, बौद्ध धर्म का प्रचार मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आता है, देखो यहां बोला गया है गुप्त कौन थे, तो गुप्त मतलब चंद्रगुप्त जो कौन थे, इस, देखो गुप्त कौन थे, ठीक है। उसके बाद में गुप्त वंश का वर्णन बताना है और गुप्त वंश का पतन किस प्रकार से हुआ था और उनके स्रोतों का वर्णन, ठीक है। तो गुप्त के स्रोतों का वर्णन, गुप्त कौन थे, गुप्त वंश के बारे में पूरा, ठीक है, समुद्रगुप्त वगैरह इनके बारे में आपको बताना है। उसके बाद में है समुद्रगुप्त, आप देख लेना आपके नोट्स में ये चीज लिखा होगा, वरना हमारा नोट्स हम आपको दे देंगे, वहां से आप देख लेना। यहां बोला गया है समुद्रगुप्त के जीवन एवं सफलताओं का वर्णन करो। देखो यहां बोला गया है समुद्रगुप्त के जीवन एवं सफलताओं का वर्णन करो, मोस्ट इंपोर्टेंट है। समुद्रगुप्त के उनके जीवन के बारे में, उनकी क्या क्या सफलताएं रही हैं उनके बारे में याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। ये बोला गया है चंद्रगुप्त द्वितीय। हम देखो समुद्रगुप्त के बारे में पढ़ा, या हम पढ़ेंगे चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य भी बोलते हैं। इसके जीवन व्रत के बारे में, मतलब जीवन साइकिल के बारे में, कैसे कैसे उन्होंने सफलता क्या क्या जीवन में अपना किया, ठीक है। समुद्रगुप्त द्वितीय ने अच्छे तरीके से आप एक एक पॉइंट को देखेंगे और सिंपली जब आप एक बार पढ़ लेंगे तो उसको बना बना के आप लिख के आ जाएंगे, छोड़ के नहीं आना है एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद में है हेवन सॉन्ग कौन था, उसका वर्णन करो। हर्षवर्धन का वर्णन करो, मोस्ट इंपोर्टेंट है हर्षवर्धन और हेवन सॉन्ग बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, दोनों को पढ़ेंगे। और हर्ष के जो कह सकते हैं प्रारंभिक जीवन का प्रकाश डालना है, तो हर्ष जो थे, हर्षवर्धन जिसे कहते हैं, उनके प्रारंभिक जीवन पर प्रकाश डालना अच्छे तरीके से देख लेना। और राजपूतों की उत्पत्ति, मतलब जो राजपूत है उनकी उत्पत्ति कैसे हुई थी ये आपको देखना है। और राजपूतों की असफलता का कारण क्या था, वो असफल रहे किसी ना किसी कारण में, तो क्या था उनका कारण, वो आपको देखना है। और बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट ये क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं, ये जानते हैं सामंतवाद। सामंतवाद इसे कहते हैं, सामंतवाद क्या है, इसकी विशेषता और इसके पतन होने का कारण क्या था। सामंतवाद का पतन होने का कारण मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद कर लेना। उसके बाद में है हिंदू धर्म में कितने स्तर के कह सकते हैं संस्कार होते हैं, हिंदू धर्म में कितने तरह के संस्कार होते हैं, आप वो देखना है, उनका वर्णन कर लेना है। आपका एक ही पेपर आएगा पूरा हिस्ट्री का, अलग अलग पेपर नहीं आएगा, पूरा पेपर एक आएगा, सेमेस्टर का जितने पेपर है सब एक ही आएंगे, ठीक है, चेंज नहीं हुआ है। जितना हिस्ट्री का एक पेपर, जियोग्राफी का एक है, पॉलिटी का एक है, सबका एक एक पेपर बना रखा है, ठीक है, तो सब अच्छी तरीके से देख लेंगे। एक ही पेपर, पूरा पेपर यही पढ़ना है, बाकी कुछ नहीं पढ़ना। महमूद गजनबी पर आक्रमण और उनके कारण के प्रभाव के बारे में देख लेना है। महमूद, देखिए महमूद गजनबी था, उसके ऊपर उन्होंने आक्रमण किए थे, उन आक्रमण के कारण क्या थे, उनके क्या इफेक्ट उन्होंने पहुंचाया, क्या प्रभाव पहुंचाया, ठीक है। मोहम्मद गौरी जानते हो, मोहम्मद गौरी के आक्रमण के समय भारत की राजनीतिक दशा क्या थी। जब मोहम्मद गौरी ने जब आक्रमण करा था उसमें भारत की जो राजनीतिक दशा थी वो क्या थी वो आपको देख लेना है, अच्छी तरीके से पढ़ लेना है। उसके बाद में आता है हड़प्पा सभ्यता के विदेश व्यापार के संबंध का वर्णन करो, तो हड़प्पा सभ्यता के विदेश व्यापार के संबंध आपको बताना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। आश्रम कह सकते हैं आश्रम व्यवस्था क्या होती है, आश्रम व्यवस्था के बारे में देख लेना। सिंधु सभ्यता का विनाश और उसका निर्माण, देखिए जो सिंधु सभ्यता था उसका निर्माण कैसे हुआ और उसका विनाश कैसे हुआ, ये दोनों देखेंगे। विनाश मतलब निर्माण से लेकर विनाश तक पूरा आपको पढ़ लेना है। उसके बाद में आता है, आप जानते हैं कलिंग का युद्ध कितना इंपोर्टेंट है, मोस्ट इंपोर्टेंट कहूंगा, कलिंग का युद्ध को टिक लगा लेना, ठीक है। मैग्नेथी कह सकते हैं मैग्नेथीज क्या है ये आप देखेंगे। और देखिए कुमार वंश, कुमार वंश पर निबंध मोस्ट इंपोर्टेंट है, कुमार वंश पर निबंध और गुजरात के जो कह सकते हैं चालुक्यों के जो उत्थान का वर्णन आपसे पूछ सकता है कि गुजरात के जो चालुक्य थे उनके उत्थान का वर्णन आपको बता देना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन थे। लगभग 20 से 21 क्वेश्चन आपके यहाँ होंगे। और सेमेस्टर BA सेमेस्टर का इकोनॉमिक्स का पेपर है, मैं नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करा दूंगा। जितने भी पेपर हैं आपके बनते हैं सारे पेपर बनाऊंगा, आपके जो भी सब्जेक्ट रिलेटेड हैं, आप जो भी हैं, आप अपनी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है ऑल वीडियो का, मतलब जिसमें आपको 2022 में आने वाले क्वेश्चन है, तो इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। मैं आपसे वादा करता हूं फेल नहीं होने दूंगा। जो बोल रहा हूं उसको तैयार कर लो, नोट्स को डाउनलोड कर लो ताकि आप अच्छे तरीके से पढ़ सकें, कोई इशू ना आए आपकी लाइफ में। बेहतर बनो, सबसे अच्छा करना है तुम्हें। short नोट्स दिए गए हैं, बिल्कुल short में नोट्स देंगे हम आपको, लॉन्ग नोट्स कुछ भी नहीं है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और दोस्तों को शेयर कर दो। BA Paper Hacker को सब्सक्राइब कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूसरे चैनल का लिंक है, और दोस्तों को शेयर करो। Thank you for watching this videos.